जय हिंद दोस्तों, welcome to physical shine pefi classes. Friends, जैसा कि आप लोग यह टाइटल देख रहे हो, KVS TGT physical education cut off 2023 तांडव। यह किसी तांडव से वास्तव में कम नहीं है, बिकॉज यह मेरे लिए बहुत ही चैलेंजिंग टास्क था जिसका आप लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। फ्रेंड्स, इसके लिए मुझे बहुत ही मेहनत करना पड़ा है, बिकॉज यह cut off ना किसी इकोनॉमिक सर्वे से भी कम नहीं है, जो कि फिनांस मिनिस्टर हमारे देश की हैं निर्मला सीतारमण, जो कि एक फरवरी को बजट के रूप में जो है पेश करती हैं संसद में। तो फ्रेंड्स, जो आप लोगों का यह cut off है, यह cut off के सोर्सेज क्या रहेंगे जिसको मैं बता दूं। जो आप लोगों ने अपने अपने स्कोर जो ग्रैब किए हुए हैं KVS एग्जामिनेशन में, सीबीटी टेस्ट में, जो आपके पोल हैं वह आपके फर्स्ट जो है प्राइमरी सोर्सेस मेरे हैं cut off निकालने के लिए। और दूसरी चीज़ है, जो बहुत सारे नामी जाम गामी जो इंस्टीट्यूशन है, रिनाउंड इंस्टीट्यूशन है, उनसे मैंने सर्वे किया है, डेटा कलेक्ट किया है, जैसा कि एल एन आई पी हो गया, बी एच यू हो गया, जी जी यू, बी यू, इस तरीके से बहुत सारे जो है यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके जो कैंडिडेट्स हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनसे भी मैंने डेटा जो है कलेक्ट किया हुआ है। इसके बेस पे जो पता चला है कि कितने मैक कितने मैक्सिमम नंबर्स जो है मिले हुए हैं, तो अभी तक जो निकल कर आया हुआ है 140 मार्क्स जो है मैक्सिमम मार्क्स हैं, और इससे ज़्यादा नंबर आता है 140 प्लस जब जाता है तो यह समझ लीजिए किसी अनफेयर मीन्स की वजह से ही आया होगा। कहीं ना कहीं बायसनेस है, कहीं ना कहीं पक्षपात हुआ है, कहीं ना कहीं रिमोट वाली जो कहानी है यहाँ पर भी लागू माना जा सकता है। और दूसरी चीज़ मैं एक चीज़ बताऊं कि यह सभी के लिए अप्लीकेबल नहीं है। अगर मान लीजिए दो चार लोग अगर पा भी जाते हैं 140, तो यह एक तरीके से एक्सेप्शन होगा, ठीक है। तो इसके लिए ये नहीं माना जाएगा कि नहीं रिमोट से हैक नहीं हुआ। और दूसरी बात कर लें जो मिनिमम मार्क्स की, तो मिनिमम मार्क्स जो निकल कर आया हुआ है वह है 50 मार्क्स। तो अगर ऑन एन एवरेज देखें तो ऑन एन एवरेज निकल के आता है आपका 95 मार्क्स। तो 95 मार्क्स का मतलब हुआ कि जो 50% जनता जो है, जो एस्पिरेंट्स हैं हमारे, वह जो है 95 से कम पाए हैं, और जो और 50% जो स्कोरर हैं वह 95 से ज़्यादा पाए हैं। तो सबसे बहुत ही मतलब एक तरीके से जिज्ञासु वाली बात होनी चाहिए कि 95 जो जो लोग हैं, कितने लोग हैं जो 95 जो है मार्क्स जो है स्कोर किए हुए हैं। तो सबसे बड़ा चैलेंजिंग टास्क यहाँ पर आया हुआ है, जिसको मैं आज आप लोगों को प्रस्तुत करूँगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हो, जो अगर मैं मान सकता हूँ कि जो एक्सपेक्टेड जो एप्लीकेंट्स हैं हमारे, जो एस्पिरेंट्स हैं, वह होंगे 50,000, ठीक है, 50,000 होंगे।
तो और डेडिकेटेड एस्पिरेंट्स जो होते हैं, जो एक्चुअल में जिनके अंदर इनडोमिटेबल डिटर्मिनिज्म होता है कि वह एग्ज़ाम के लिए जो डेडिकेटली जो पढ़ाई करते हैं, तैयारी करते हैं, वह कितने हैं आउट ऑफ फिफ्टी थाउजेंड में। तो आप देख सकते हो वह जो मात्र जो है संख्या जो है यह केवल टेन परसेंट है। और यानी टेन परसेंट अगर फिफ्टी थाउजेंड का निकालेंगे जो कि fully devoted towards K V S examination, वह है फाइव थाउजेंड। अब ये फाइव थाउजेंड जो है वो एक्चुअल जो है जो प्रिपरेशन कर रहे हैं वो KVS की, की तरफ कर रहे हैं। तो अगर मान लीजिए कि कितने लोगों ने इस एग्ज़ाम को सिंसियरली दिया हुआ है और उस दिन जो है उनका अच्छा लक रहा होगा और सारे जो न्यूरोमस्कुलर कोऑर्डिनेशंस हैं और उनकी मेंटल एबिलिटीज़ जो है उस दिन काम की होगी जिससे कि वह अपना बेस्ट दिए होंगे, उनकी कितनी संख्या है। तो अगर मैं बात कर लूँ कि जो M P Ed pass candidates होंगे, जो M P Ed pass candidates हैं और प्लस जो रिसर्च स्कॉलर जो है वह है थर्टी परसेंट, यानी कि फाइव थाउजेंड का जो थर्टी परसेंट जो है कितने होते हैं यह आपको निकल जाएगा। तो इस तरीके से हो जाएगा fifteen hundred, fifteen hundred because जो नाइन्टी फाइव जो आ, मैं आज जो सर्वे करके लेके आया हूँ, जो नाइन्टी फाइव जो नंबर जो है कितने लोगों के ज़्यादा हैं। तो देखिए जो नंबर जो है 95 मार्क्स जो है कौन कौन कितने लोग जो ज़्यादा पाए हुए हैं, उसमें जो मैक्सिमम जो कैंडिडेट हैं वो एम पी एड पास कैंडिडेट्स हैं और रिसर्च स्कॉलर हैं। बिकॉज मैं एक चीज़ बता दूं आप लोगों को, जो पेपर लेवल आया हुआ था, जैसा कि यूपी tgt का वन लाइनर क्वेश्चन आता है, राजस्थान का आपने पीटी देखा वो भी एक तरीके से वन लाइनर क्वेश्चन आता है, हर जगह जो है वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं देखने को मिलते हैं, एक्सेप्ट अगर बात कर लें D triple S B, but D triple S B भी इतना ज़्यादा तार्किक नहीं है जैसा कि KVS इस बार पूछा हुआ था। एज गुड एज जो पैटर्न था वो एन टी ए नेट द्वारा था, ठीक है। तो इस तरीके से जो उनके लिए जो सहज कितने कैंडिडेट्स हुए होंगे, जो सहज कैंडिडेट्स हुए होंगे और मैक्सिमम जो जिन्होंने सहजता से अपने जो एग्ज़ाम दिए होंगे वो होंगे एम पी एड पास होंगे और रिसर्च स्कॉलर ही हैं जो कि थर्टी परसेंट हैं। इट मीन्स जो है फिफ्टीन हंड्रेड जो है जो है जो क्वालिफाई किए हैं वह है जो 95 एंड एबव लाए हैं वह है एम पी एड पास है। अब बी पी एड जो है टेन परसेंट ही आया है, देखिए, क्योंकि इसके पीछे बहुत सारा रीज़न है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जो कि बी पी एड जो बी पी एड के लेवल से उतने ज़्यादा नहीं थे, जो कि हम जैसे देख लीजिए कि टेस्ट एंड मेजरमेंट का जो क्वेश्चंस जो आए हुए थे, इस तरीके से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जो कि पैटर्न जो है एक तरीके से इंटायरली डिफरेंट था, जो कि प्रीवियस 2018 में जो एग्ज़ाम हुआ था। तो जो अनुमान लगा के अगर देखा जाए तो टेन परसेंट ही जो डेटा मिला हुआ है कि जो जो क्वालिफाइड जो कैंडिडेट्स होंगे जो 95 एंड एबव पाए हुए हैं वह है केवल 10 परसेंट ही। तो 10 परसेंट जो बीपीएड हैं, तो अगर उनकी संख्या ले ली जाए पाँच पाँच हज़ार में तो वह है 500। तो 500 अगर जो सो टोटल कैंडिडेट्स जो है एक्चुअल जो फाइट फॉर इंटरव्यू कितने करेंगे तो 2000। तो यह जो 2000 है, यह जो 2000 है ना, यही जो लाल मैं इसलिए लिखा हुआ हूँ क्योंकि यही एक्चुअल लाल है जो फाइटिंग रेस में आपके फाइट करने वाले हैं, तो यही है। देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आज आप लोगों को यह भी नहीं कहूँगा कि आप लोग मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है, क्योंकि यदि आपको यह रिसर्च स्कॉलर की अगर, बल्कि यह कहूँगा कि यदि आपको इस रिसर्च स्कॉलर की अगर थोड़ा भी अगर एफर्ट्स को लगा हो, आपको अगर इमोशनल टच किया हो, तभी आप लोग इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। तो अब चलते हैं 2000 जो कैंडिडेट जो हैं वह जो है वह जो है कैसे सेग्रीगेट हो रहे हैं। देखिए जो आप लोगों का जो पोल आया हुआ था, मैं आप लोगों को दिखा दूं यहाँ पर। तो यहाँ पर आप एक लोग, आप थोड़ा सा व्यू देख सकते हो। देखिए मेरा चैनल ही है physical shine pefi, और ट्वेंटी थर्ड जो फरवरी को मैं रात में बना रहा हूँ। रात में क्या है, एक तरीके से समझ लीजिए ट्वेंटी फोर्थ हो चुका है। तो यह जो cut off जो है, देखिए cut off की अगर बात कर लें तो जो एबव जो हंड्रेड हैं वह लगभग लगभग thirty five percent, thirty to thirty five हैं, और नाइन्टी वन से नाइन्टी के बीच में थर्टी वन परसेंट हैं, और एटी वन से नाइन्टी के बीच जो है वो सेवनटीन परसेंट हैं, और इस तरीके से अगर बात मान लें कि सेवेंटी से एटी के बीच में टेन परसेंट हैं। ये टोटल जो कैंडिडेट्स हैं देख दिखा देता हूँ आपको, ये केवल 512 कैंडिडेट जो एक्चुअल एस्पिरेंट्स हैं आउट ऑफ 2000 में से उन्होंने ये वोटिंग किया हुआ है, ठीक है। तो अगर हम बात कर लें कि जो एबव हंड्रेड मार्क्स हैं, ठीक है, एबव हंड्रेड मार्क्स की अगर बात कर लें तो यह जो कैंडिडेट्स हैं वह हैं थर्टी परसेंट। थर्टी परसेंट जो है, यानी कि आउट ऑफ टू थाउजेंड में थर्टी परसेंट जो लोग हैं वह कितने पाए हैं, सौ मार्क्स से ऊपर पाए हुए हैं, ठीक है। तो अगर हम बात कर लें तो दो हज़ार में से जो थर्टी परसेंट जो पाए हुए हैं वह कितने हैं सौ मार्क्स से ऊपर, वो है छः सौ। ये आपको डेटा जो है याद करना पड़ेगा, लिख लो नहीं तो कहीं पे, फिर आपको इजी कैलकुलेशन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि जो 90 से 100 के बीच में जो मार्क्स जो पाए हुए हैं वह है टोटल 40 परसेंट। जैसा कि मैंने आपको दिखाया हुआ है वह तो केवल 500 का है, लेकिन मैं यहाँ पर निकाल रहा हूँ 2000 का। जो एक्चुअल जो कैंडिडेट्स हैं जो 95 के इर्द गिर्द जो है ट्रैवल कर रहे हैं और ज़्यादा पाए हुए हैं, 95 से ऊपर पाए हुए हैं, ठीक है। तो ये फोर्टी परसेंट हो गया। तो फोर्टी परसेंट अगर हम निकालेंगे दो हज़ार का तो टोटल कैंडिडेट्स की संख्या आ जा रही है एट हंड्रेड, ठीक है। तो इस तरीके से अगर एटी टू नाइन्टी 90 मार्क्स के बीच जो कैंडिडेट्स हैं वह है केवल 25 परसेंट। अगर 25 परसेंट अगर 2000 का करेंगे तो यहाँ पर आएगा 500 कैंडिडेट्स जो कि 80 टू 90 मार्क्स के बीच में आए हुए हैं। 80 टू 90 मार्क्स के बीच में आए हुए हैं कितने कैंडिडेट्स? 500 कैंडिडेट्स। जैसा कि मैंने आप लोगों को यहाँ पर डेटा दिखाया हुआ है, इस डेटा के अनुसार ही हो रहा है सब कुछ, समझ लीजिए। ये डेटा तो केवल 500 का है। और देखिए, अगर हम लोग स्टडी करते हैं, सर्वे स्टडी करते हैं, तो पूरे पॉपुलेशन का नहीं करते हैं, हम वहाँ पे सैंपल निकाल कर ही डेटा कलेक्ट करते हैं और उसी सैंपल के बेस पे ही हम जो है रिसर्च एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पर जो डेटा है एकदम एग्जैक्ट डेटा है, ठीक है, इससे इर्द गिर्द ही होगा और इससे बाहर तनिक भी नहीं जाएगा, इसका मैं मुझे गारंटी है। और आप लोग भी तभी सपोर्ट कीजिएगा इस चैनल को जब आपको लगेगा कि नहीं यह चैनल जो है वेरी ऑथेंटिक है, यह रिसर्च स्कॉलर जो है ऐसे ही लोगों को मामू नहीं बना रहा है। लेकिन कुछ यहाँ पर मैं स्टडी करके वर्कआउट करके ही आप लोगों को यहाँ पर डेटा लेकर आया हूँ। तो ये 2000 जो है, 2000 में से जो 25 परसेंट हैं जो कि 500 हो रहे हैं, कितने मार्क्स वाले आ रहे हैं? 80 टू 90 मार्क्स वाले आ रहे हैं। इसके बाद अगर बात कर लें 75 टू 80 मार्क्स कितने हैं, वो 5 परसेंट है। जब 2000 का 5 परसेंट निकालेंगे तो 100 कैंडिडेट जो है क्वालिफाई किए हैं आउट ऑफ 70 टू 80 के बीच में है, ठीक है। तो यह देखो तो 2000 अगर टोटल हम बात कर लें कि यह जो है यानी कि nine hundred marks, above hundred marks जो है 30 कैंडिडेट्स हैं, 600 लोग जो हैं जो हैं पाए कितने हैं 100 मार्क्स के ऊपर। लेकिन आपकी सीट कितनी है, अब सीट के सेग्रीगेशन देख लेते हैं। अगर सीट की हम बात कर लें तो सीट देख सकते हो यहाँ पर जो 2023 में जो वैकेंसी आई हुई है, इसमें यूआर कैटेगरी में 178 सीट्स हैं, ओबीसी में 117 है और एससी कैटेगरी में 65, एसटी में 32, ईडब्ल्यूएस में 43, टोटल जो है 435 सीट्स हैं, ठीक है। तो अगर हम बात कर लें कि जो इंटरव्यू के लिए जो कैंडिडेट्स जो बुलाए जाते हैं, जो इंटरव्यू के लिए जो कैंडिडेट्स बुलाए जाते हैं वह 3 गुना जो है बुलाए जाते हैं। तो अगर हम बात कर लें 435 का जो 3 गुना अगर करेंगे तो थर्टीन हंड्रेड फाइव आ रहा है, जो कि 1400 के अप्रॉक्स जो है कैंडिडेट्स जो है बुलाए जा सकते हैं। यह 1450 भी हो सकता है। बट जो रियल जो लाल हैं, जो रेड में मैंने बताया था आपको कितने हैं, यह कितने हैं, यह तो केवल 2000 हैं। तो 2000 इधर जो है लगभग 1450 मान लीजिए या 1400 ही ले लीजिए अगर बुलाए जा रहे हैं, तो 600 कैंडिडेट जो है बाहर होंगे, जो कि 95 एंड एबव जो है पाए हुए हैं। तो वह कितने कैंडिडेट्स हैं, कौन कैंडिडेट्स जो बाहर जाएंगे, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो यह कैंडिडेट्स जो है यूआर में देख सकते हो आपकी, अगर 3 गुना अगर देखें तो 535, ओबीसी में 351 कैंडिडेट्स को कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए, एससी को 195 कैंडिडेट्स को, एसटी में 96 कैंडिडेट्स को, ईडब्ल्यूएस में 129 कैंडिडेट्स को कॉल किया जाएगा।
तो अगर हम बात कर लें एक्सेप्ट EXPECTED CUT OFF की, तो यूआर कैटेगरी में देखिए कितने कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है, 530 समथिंग कैंडिडेट्स को जो है यहाँ पर बुलाया जा रहा है, जो कि और आपको मैं बता दूँ कि जो 534 कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है, तो 534 कैंडिडेट्स कहाँ पे आएंगे, 534 कैंडिडेट जो है इसी 600 में से आएंगे, ठीक है ना। तो इसी 600 में ऐसे आएंगे जिसमें से 66 कैंडिडेट जो है जो है जिनको जो है जो एबव 100 जो है क्रॉस किए हुए हैं, तो छाछठ जो कैंडिडेट्स हैं उनको जो है यहाँ पर नहीं बुलाया जाएगा, जो कि जनरल कैटेगरी में यूआर कैटेगरी में होंगे। तो ऐसे कितने कैंडिडेट्स हैं आउट ऑफ 100 जिनको इंटरव्यू के लिए कॉल नहीं किया जाएगा, वह है 66 कैंडिडेट जो है जिनको इंटरव्यू के लिए कॉल नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो यह था एबव 100 का बीच। तो अगर हम बात कर ले कि यूआर कैटेगरी में cut off कितना जाएगा, क्योंकि देखिए यूआर कैटेगरी में जो 100 मार्क्स एंड एबव हैं वो छः ही सौ हैं, लेकिन बुलाए कितने जाएगा, लगभग 550, तो यानी 50 कैंडिडेट्स को नहीं बुलाया जाएगा। तो इसका जो cut off होगा समवेयर जो है इसी के इर्द गिर्द जो है घूमेगा, तो 100 मार्क्स के इर्द गिर्द ही घूमेगा। तो 100 मार्क्स के इर्द गिर्द जो है घूमेगा, तो कितने, अगर EXPECTED CUT OFF की अगर बात कर लें यूआर में, तो मेरा मानना है यह 103 मार्क्स प्लस माइनस टू होने की संभावना है, इससे न तो ज़्यादा न तो कम होगा। यह फाइनली आप देख लीजिएगा। और एक चीज़ मैं बता दूं, ओबीसी का जो है cut off जो है क्यों जो है यूआर कैटेगरी से इस बार कम जाएगा, जिसको आप देख सकते हो, ठीक है। देखिए इस बार जो है ना kvs का जो मेरिट है, मेरिट में बहुत बड़े उतार चढ़ाव जो है आपको देखने को मिलेगा। अभी कुछ पल में आपको आश्चर्य भी होगा कि ओबीसी की मेरिट इतनी कम कैसे जा सकती है। तो आपके जितने भी मन पिपासा हैं इसको मैं सारा जो है शांत करने की पूरी जो है कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो ओबीसी कैंडिडेट्स हैं, ओबीसी को कितने ओबीसी को बुलाया जाएगा, जो ओबीसी कैंडिडेट्स हैं वह है 351। तो 351 कैंडिडेट्स को यहाँ पर बुलाया जाएगा। तो अगर मान लीजिए 351 कैंडिडेट्स को बुलाया जा रहा है, तो इन 60 कैंडिडेट्स में से कुछ ओबीसी के भी कैंडिडेट्स होंगे जो एबव 30 पाए होंगे, और कुछ जो हैं जो आ, ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जो 500 जो यूआर कैटेगरी में 178 के लिए 550 कैंडिडेट्स में भी होंगे। और इनकी संख्या जो है मैं बता दूं, जो सर, सर्वे हम लोगों ने किया हुआ है, जो डेटा कलेक्शन किया हुआ है मार्क्स का, उसमें मैक्सिमम जो कैंडिडेट्स हैं, मतलब मैं बता दूं कि अगर 550 कैंडिडेट्स को अगर बुलाया जा रहा है यूआर कैटेगरी में इंटरव्यू के लिए, तो उसमें जो मैक्सिमम कैंडिडेट्स हैं, मैक्सिमम इन द सेंस 55 से 60% जो कैंडिडेट्स हैं वो है ओबीसी के, ठीक है। और नहीं होगा तो आप लोग जब रिजल्ट आएगा तो आप देख लीजिएगा, यही है डेटा। तो क्यों? क्योंकि अगर एक तरीके से मैं एक चीज़ बता दूं, यह भी एक तरीके से एक सर्वे का विषय है कि physical education में किस जो है कैटेगरी के सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं पार्टिसिपेट करते हैं। तो एक तरीके से एक सर्वे का स्टडी है। हमारा पॉपुलेशन सेंसस तो कास्ट बेस पे नहीं सेंटर जो है मना कर दिया है, नहीं कर रहा है, जबकि बिहार का सी एम एम सब लोग बोल रहे हैं कि नहीं हमारा जो सेंसस होना चाहिए कास्ट बेसिस इस बार होना चाहिए। क्यों क्यों? क्योंकि ओबीसी का जो स्ट्रेंथ जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गया और पढ़ने वाले लड़कों की भी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो मैं बता दूँ कि जो जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो यू आर में क्वालिफाई होंगे वह सिक्सटी परसेंट जो कैंडिडेट्स होंगे जिनके मार्क्स जो है हंड्रेड से एबव आया हुआ है, हंड्रेड थ्री से एबव आया हुआ है, वह सारे के सारे जो है वर्टिकल रिजर्वेशन के माध्यम से ही यू आर कैटेगरी में फॉल करेंगे। इसलिए इनका जो है cut off जो है बहुत ही कम जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर जो cut off जो है यहाँ पर जो जाएगा ओबीसी का तो जाएगा नाइन्टी प्लस माइनस टू, बस इतना ही जाएगा। तो इसलिए मैं मान के चल रहा हूँ कि जितने भी कैंडिडेट्स जो है नाइन्टी एबव आए हुए हैं और उनकी अगर ओबीसी कैटेगरी में हैं, अगर उनका ओबीसी कैटेगरी है तो they can prepare for interview exam, ठीक है। तो इस तरीके से था। और एससी कैटेगरी का अगर बात कर लें तो एससी कैटेगरी में 85 जाएगा भाई, ठीक है। अगर हम बात कर लें एसटी कैटेगरी की, एसटी कैटेगरी में 80 प्लस माइनस टू जा सकता है। अगर आप 75 एंड एबव हैं तब भी आप होप कर सकते हैं कि आपका जो है इंटरव्यू के लिए कॉल जो है इस बार ज़रूर आएगा। और ईडब्ल्यूएस के लिए मैं बात कर लूँ, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का तो 80 प्लस माइनस टू है इस बार का जो cut off जो है जाएगा। तो यह था फ्रेंड्स cut off. और तो और मैं आपको बता दूं कि देखिए एक बार फिर से ओबीसी का मैं बता दूं कि अब बहुत लोगों को डाउट भी होगा और कमेंट में पूछेंगे भी कि यह जो है पिछली बार तो ओबीसी का जो है cut off जो है जनरल के यू आर के बराबर था। बहुत सारे लोग होंगे डाउट में होंगे क्योंकि पिछली बार जो cut off गया था यू आर कैटेगरी का वह था 80 और ओबीसी कैटेगरी का था 79। तो मैं बता दूं कि जितने कैंडिडेट जो सेलेक्टेड भी थे ना वो सबसे ज़्यादा ओबीसी के ही थे इसमें। क्यों? क्योंकि जितने भी अच्छे कैंडिडेट्स हैं जो अच्छे मार्क्स स्कोर कर रहे हैं वो मैक्सिमम जो है ओबीसी कैटेगरी में ही हैं। और एक physical education का एक तरीके से सर्वे भी अगर करोगे आप तो सबसे ज़्यादा जो physical education में जो स्टूडेंट्स हैं वो हैं ओबीसी के ही हैं। यह रिसर्च का विषय भी है और क्यों है इसका आप लोग जब पीएचडी करिएगा तो आप लोग इसको जो है एक तरीके से टॉपिक ले सकते हो। हालांकि ये सोशल इश्यूज़ हैं, इस पे तो हम लोग पीएचडी नहीं कर सकते हैं, बट एक कंपैरेटिव स्टडी कर सकते हैं, why they are participating more in physical education, why not other unreserved category participating. तो इस तरीके से एक रिसर्च का विषय बनता है फ्रेंड्स। तो आप लोगों को यदि वीडियो रियल में अगर पसंद आया हो तभी आप लोग जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और जब रिजल्ट आएगा ना तो आप लोग मुझे ज़रूर ज़रूर याद कीजिएगा कि एक रिसर्च स्कॉलर जो एल एन आई पी का है, इतना मेरा अभी अभी डेटा कलेक्शन तक नहीं हुआ है, तो मैं तो फिफ्थ पार्ट यहाँ पर रिसर्च एनालिसिस कर रहा हूँ, डेटा एनालिसिस कर रहा हूँ। तो आप लोगों को एफर्ट जो है आपको उस टाइम पे ज़रूर आप लोगों को भाएगा, देखोगे आप लोग, कहोगे कि नहीं एक बंदे ने एकदम इस तरीके से समझाया है। और एक्चुअल डेटा जो है मैं बता दूं फ्रेंड्स, आप वीडियो पॉज करके आप देख भी सकते हो, एक्चुअल जो डेटा है वह इर्द गिर्द इसी के घूमेगा। यदि आपके इतने मार्क्स बैठ रहे हैं, अगर आ रहे हैं आप लोग इसके बीच में हैं, फॉल करते हैं इस मार्क्स के बीच में, then you can prepare yourself for your interview exam, ठीक है। और बहुत सारे जो कैंडिडेट्स हैं, जो मैंने एक दो लोगों का यूट्यूब भी देखा था, तो उसके माध्यम से मुझे लगा कि नहीं आ, स्कोर जो है इतना ज़्यादा नहीं जाएगा, ना तो इतना ज़्यादा कम भी जाएगा, बट जाएगा भी तो इतना ही जाएगा जो कि मैं बता रहा हूँ। यह बहुत ज़्यादा इसमें मतलब एक तरीके से समझ लीजिए इतना डेटा अप्लाई करके मैं आप लोगों को इसकी इतनी रात को बना रहा हूँ। देख रहे हो यहाँ पर टाइम देख सकते हो आप लोग, टू ट्वेंटी सिक्स हो रहा है। तो एक तरीके से समझ लीजिए बहुत एफर्ट लगा हुआ है आप लोगों को इस तरीके से समझाने के लिए, क्योंकि लोगों में ना बहुत ज़्यादा यहाँ पर केओस मचा हुआ कि कितना जाएगा कट ऑफ जाएगा, कितना कट ऑफ जाएगा। बहुत मुझे भी कमेंट मिले हुए हैं जिसका मैं रिप्लाई करना बड़ा मुश्किल हो रहा था, तो इसलिए मैंने आप लोगों को बता दिया यहाँ पर। और रही बात नेट की फ्रेंड्स, नेट के लिए देखिए जो आप लोग जो पढ़ाई कर रहे हो, शायद समवेयर सेकेंड मार्च को एग्ज़ाम है आप लोगों का, होली के पहले। और आप लोगों का जो नेट के लिए क्या क्या बुक आप रेफ़र करोगे, अभी तो टाइम वैसे five five to six days है ओनली। तो आप लोगों को अभी क्या करना है, केवल पी वाई क्यू का जो क्वेश्चन पेपर है, जो पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं लास्ट फाइव ईयर्स के हैं, हर दिन दो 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 तीन तीन करके आप लोग फर्स्ट पेपर का भी और सेकंड पेपर का जो है सॉल्व करते जाइए। बस अभी तक का यही गुरु मंत्र है, इसी को फॉलो कर दीजिए। ऑल द बेस्ट. और मैं चाहता हूँ कि आप लोग अगर इस कैटेगरी में अपने अपनी कैटेगरी में अगर इतने मार्क्स जो है स्कोर करते हैं तो होली के बाद आप लोगों को इंटरव्यू का कॉल जो है देखने को मिल जाएगा। So friends, thanks for watching, have a nice day.